Hello everyone, welcome to wifistudy, changing the way of learning. स्वागत है आप सभी का इंडिया के नंबर वन स्टडी चैनल wifistudy पे। सो गाइस, जैसे कि आप सभी को मालूम है, डेली सुबह आठ बजे मंडे टू सैटरडे अपना एक इंपॉर्टेंट सेशन होता है जहां पे हम लोग इंडिया के लीडिंग करंट अफेयर है जो कि कवर करते हैं, जिसके अंदर हम लोग इंडिया के सारे न्यूज़पेपर जैसे कि the Hindu, Indian Express, Financial Express, Jansatta, PIB, PRS, ये सारे के सारे सोर्सेज से हम लोग जो है एक इंपॉर्टेंट सेशन यहाँ पे प्रिपेयर करते हैं। चालीस से पचास मिनट का ये सेशन होता है जिसके अंदर हम लोग बहुत कुछ सीखते हैं। तो आज काफ़ी दिनों के बाद में, नियर बाय दस पंद्रह दिन के बाद में क्लास है जो कि अपन स्मार्ट बोर्ड के ऊपर वापस से कंटिन्यू कर रहे हैं, है ना। तो चलिए दोस्तों, कल जो है क्लास आपकी एयरपोर्ट से हुई थी, तो आज आपको प्रॉब्लम जो है आवाज़ वाली भी नहीं आएगी, डोंट वरी। होपफुली आवाज़ वाज बिल्कुल सबको सही आ रहा होगा। अगर आपको, अगर सबको सही है, आवाज़ वाज सबको सही आ रही है, तो मुझे एक बार थम्स अप कर दो, सो that मेरे को भी पता चल जाए कि सबको सही है। Good morning, good morning everyone. तो जैसा कि आपको मालूम है दोस्तों कि आज जो डेट है वो है एट्थ ऑफ जून। तो एट्थ ऑफ जून के जितने भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है वो सभी हम लोग कवर करने वाले हैं। तो सबसे पहले तो ये सारे आपके एग्जाम है, अगर आप इनमें से किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपको ये सेशन रेगुलर देखना चाहिए। आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, आपको इतना कुछ सीखने को मिलेगा कि आप ज़िंदगी के अंदर कोई भी एग्जाम दे रहे हो, कहीं पर भी इंटरव्यू दे रहे हो, चाहे आप एंटरप्रेन्योरशिप कर रहे हो, चाहे आप जॉब कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो ना, हर जगह पे आपको बहुत सारे बेनिफिट है जो कि आपको मिलेंगे, क्योंकि आप बहुत कुछ यहाँ पे सीखते हैं, ठीक है। और आज एट तारीख को आज वर्ल्ड ओशन डे भी है वैसे, है ना। एक बच्चे ने यहाँ पे कमेंट किया हुआ है, इसलिए उसको बता रहा हूँ, ठीक है। ऑलराइट, तो सबसे पहले हम लोग प्रीवियस डे के क्वेश्चन कवर करेंगे, उसके बाद में कोट ऑफ द डे, सारे के सारे न्यूज़पेपर, एक फन फैक्ट देखेंगे, डेली के पांच वोकैबुलरीज, और जाने से पहले कुछ सवाल है जो कि आपको मैं देके जाने वाला हूं। तो कल के सवाल के बारे में बात करें तो मैंने आपसे पूछा था कि why it is difficult to develop an effective malaria vaccine, है ना। इतनी इफेक्टिव मलेरिया वैक्सीन इफेक्टिव बनाने क्यों नहीं बन पाती है? क्योंकि कोई भी पर्सन इम्यूनिटी डेवलप नहीं कर पाता मलेरिया के खिलाफ एक बार होने के बाद में। तो ये जो सेकंड वाला इसका स्टेटमेंट है ना, वो ज्यादा रेलिवेंट है यहाँ पे, समझ गए। चलिए नेक्स्ट पूछा था मैंने कि कौन से हिमालय का पार्ट जो है वो डेंस फॉरेस्ट से कवर्ड है। तो आपको मालूम ही है कि जो हमारा ईस्टर्न वाले हिमालयाज है, अरुणाचल वाले, जो सिक्किम वाले, वो वहाँ पे काफी डेंस फॉरेस्ट है जो कि देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट है आर्टिफिशियल लाइट। मैंने आपको बताया था ना कि अंधेरे के अंदर ही फीडिंग करते हैं मॉस्किटोज और ये सब, तो अगर अंधेरा होएगा ही नहीं आर्टिफिशियल लाइट के थ्रू तो वो फीडिंग नहीं कर पाएगा, तो मलेरिया होने के चांसेस थोड़े से कम हो सकते हैं। तो ये एक्सपेरिमेंट है जो कि रिसेंटली किया गया था, है ना। बेवकूफ़ बनाना मतलब कुल मिला के उसको मच्छर को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश है। और बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट से कौन सी चीज़ यहाँ पे संबंधित नहीं है, तो देखिए large number of species, endemic, exotic, ये सब इससे रिलेटेड है। डिस्ट्रक्शन ऑफ हैबिटेट तो आपके एनवायरमेंट लॉस है ना का एक कारण है, तो डी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। लार्जेस्ट एरिया इंडिया में कौन सा है फॉरेस्ट का, तो ट्रॉपिकल मॉइस्ट डेसिडियस फॉरेस्ट है जो कि हमारे देश में मैक्सिमम देखने को मिलता है।
ठीक है। चलिए, इसके अलावा अगर आपको अनअकैडमी पे किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन करनी है, चाहे वो यूपीएससी हो, पीसीएस हो, defence, banking, SSC, CAT, CLAT, UGC, तो आप अनअकैडमी पे जाके रेफरल कोड लगा सकते हैं BHU10, जिससे आपको 10% ऑफ है जो कि आपको मिल जाएगा। आप इसको यूपीएससी, बीसीएस, डिफेंस, बैंकिंग किसी भी एग्जाम के लिए काम में ले सकते हैं। आपको ऐप डाउनलोड करनी है, मोबाइल नंबर डालना है, यहाँ पे गोल सेलेक्ट करना है आपको, जो भी आपका एग्जाम का गोल है, हो सकता है ना 40 प्लस एग्जाम में से। उसके बाद में प्लस पे जाइए, उसके बाद में गेट Subscription पे जाइए, उसके बाद 12 या 24 मंथ पे जाइए और यहाँ पे नीचे की तरफ आपको लगाना है BHU10, ठीक है। तो BHU10 लगा के आप इसको कंटिन्यू कर सकते हैं। और मेरे सारे के सारे कोर्सेज ऑलरेडी बने हुए हैं, तो आप वहाँ पे जाके अपना सारा कंप्लीट कोर्स भी कर सकते हैं। साथ में अगर आप जॉब करते हैं तो smile for all society dot O R G की वेबसाइट पे जाके एक बच्चे को एजुकेट कर सकते हैं मात्र पाँच सौ रुपये पर मंथ में। पूरी दुनिया में जितनी ज़्यादा ट्रांसपेरेंसी मिल सकती है उतनी ज़्यादा आपको जो है स्माइल फॉर ऑल के ऊपर मिलेगी। चलिए आगे की बात करते हैं आज के कोट ऑफ द डे की। If you feel down yesterday stand up today. देखो बहुत बार ऐसा होता है कि कुछ दिन हमारे अच्छे नहीं जाते हैं ना। देखो कई चीज़ें हमारे हाथ में नहीं होती है, कई बार बहुत सारी चीज़ें जो कि हमारे हाथ में होती नहीं है, उसके अंदर आप ये मैं या दुनिया में कोई भी कुछ नहीं कर सकता। लेकिन यकीन मानिए अगर कल का दिन बुरा है ना तो उसका मतलब ये नहीं है कि आज का दिन भी बुरा होगा, आने वाला कल भी बुरा होगा। अगर कल का दिन बुरा बीता है तो आज उसको, आज के ऊपर उसका इंपैक्ट मत पड़ने दिया करो। कोई बात नहीं, ये चीज़ सोचा करो कि कल गुजर गया ना, कल मेरे हाथ में कुछ नहीं था तो कल का दिन चला गया, बुरा था जैसा भी था, घर वालों ने कुछ बोल दिया आपको, किसी से लड़ाई हो गई आपकी, आपकी है ना गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड, आप अगर आपके जो भी है उनसे आपकी लड़ाई हो गई, झगड़े हो गए, कोई पेपर के अंदर आप पास नहीं हो पाए, बहुत सारे कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं, कोई एक्सीडेंट हो गया, कोई और बात हो गई है ना, लेकिन कल गुजर चुका है, ठीक है। तो आज के ऊपर उसका इम्पैक्ट जितना मिनिमम होगा उतना ही लाइफ में आप आगे बढ़ोगे। नया दिन की शुरुआत का सबसे अच्छी बात यही होती है कि वो नया दिन होता है, आप पिछला जो है ना उसको भूलने में आपको बहुत मदद करता है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं कि आप इस बात का ध्यान रखेंगे और पुराने बर्डन को जो है वो सिर पे लेके नहीं चलेंगे। अक्सर लोग जो है वो पुरानी चीज़ों को लेके घूमते रहते हैं सिर के ऊपर अपने वजन के तौर पर, मत क्या करो ऐसा, है ना, कभी भी सही नहीं होगा। आगे बात करते हैं, देखते हैं सबसे पहले तो दोस्तों फूड सेफ्टी इंडेक्स के बारे में बात करेंगे। रैंकिंग है जो कि आई है कि कौन से राज्य में फूड की सेफ्टी का कितना ध्यान रखा जाता है। बहुत अच्छी रैंकिंग है, देखेंगे इसके बारे में। आपको मालूम है दोस्तों कि अभी काफी प्रॉब्लम है जो कि, अ, गल्फ कंट्रीज के साथ में हो रही है, क्योंकि यहाँ पे दो, अ, लोग थे, नुपुर शर्मा और राकेश, है ना, क्या नाम था, नवीन, तो दोनों के स्टेटमेंट की वजह से काफी हल्ला उल्ला हो गया इंटरनेशनली। और गवर्नमेंट ने बोला भी कि भाई हम जो है बिल्कुल ऑल रिलीजन को सभी रिस्पेक्ट से देखते हैं। इंडिया के अंदर देखो चाहे कुछ भी, अ, गवर्नमेंट या फिर जो है ना ये सारे के सारे मिलकर कुछ भी करते रहे, लेकिन इंटरनेशनली आप वो ऐसा नहीं कर सकते हो। Internationally you should have to be, uh, To be believe in equality है ना। डोमेस्टिकली तो चाहे पॉलिटिक्स इलेक्शन के लिए चाहे आप कितना ही ये सब कर लो, लेकिन इंटरनेशनली आपको बहुत ज़रूरी है, क्योंकि देखो हम लोग के एक करोड़ लोग हैं जो कि गल्फ कंट्रीज में काम करते हैं, समझ रहे हो? मैंने आपको पूरा डाटा भी बताया था। तो ये बहुत ही ज़रूरी है कि हम लोग क्या करें, ओआईसी कंट्रीज के साथ में भी हमारे रिश्ते बेहतर करें। इसलिए गवर्नमेंट ने क्या किया है कि जितने भी अपने जो डिप्लोमेट्स हैं ना, उन सभी को रीच आउट करने के लिए बोला है ओआईसी कंट्रीज के अंदर। सबको एक स्टेटमेंट दिया है और सबको बात करने के लिए, उनसे मिलने के लिए बोला है, ताकि जो स्थिति है उसको क्लेरिफाई हो सके। देखो बहुत ही ज़रूरी, गवर्नमेंट का यहाँ पे बहुत बड़ा रोल हो जाएगा, क्योंकि अगर हम लोगों ने रिलेशन बेहतर नहीं करे तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है, हमारे बहुत सारे लोग वापस आ सकते हैं। यहाँ पे लोगों के रहने वाले लोगों के लिए नौकरियाँ नहीं है, अगर अभी विदेश से भी लोग आ जाएंगे यहाँ पे, उनकी नौकरियाँ चली गई तो और समस्या खड़ी हो जाएगी। तो गवर्नमेंट को कॉन्शियसली इसको हैंडल करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, है ना। ऐसे इंटरनेशनल इशूज़ जो है कोई भी अगर होते हैं तो गवर्नमेंट का सबसे इंपॉर्टेंट काम ये होता है कि स्थिति को बिल्कुल न्यूट्रलाइज किया जाए, जो भी मुद्दा हो। तो उसी की कोशिश है जो कि यहाँ पे करी जा रही है। हमारे जो वेंकैया नायडू जी है दोस्तों, वो भी अभी आ, दोहा के अंदर जो है वो गए हुए थे, तो वहाँ पे भी उन्होंने मीटिंग करी उनके उनके आ, सुल्तान से, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे एक और बड़ी चीज़ ये है कि यहाँ पे अलकायदा भी एक्टिव हो गया है। जो अलकायदा की इंडिया की जो ब्रांच है ए क्यू I S जिसको कहते हैं, उसने भी जो है वो धमकी दे दी है कि वो इंडिया के अंदर काफ़ी अटैक्स है जो कि प्लान करेगा मुंबई, गुजरात, उत्तर प्रदेश के अंदर। तो अब हमें जो है हमारी सिक्योरिटी को भी टाइट करना बहुत ज़रूरी है। ये इससे बढ़कर तो कुछ है ही नहीं ना। सिक्योरिटी तो हमें बहुत ही टाइट रखने की जरूरत है, क्योंकि ये पागल ऑर्गेनाइजेशन है, ये सारे के सारे अलकायदा ये सारे के सारे टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है। ओके, तो इनका काम ही पूरी दुनिया के अंदर अनरेस्ट क्रिएट करना होता है। तो होपफुली जो है हम लोग हमारी सिक्योरिटी को पंप अप कर सके। यहाँ पर दोस्तों बात की जा रही है सीडीएस की, इसके बारे में बात करेंगे कि आपको मालूम है दिसंबर के बाद से हमारे यहाँ पे सीडीएस नहीं बन पाए हैं। तो सीडीएस बनने का जो क्राइटेरिया है ना वो थोड़ा चेंज किया गया है। तो क्या चेंज किया गया है उसके बारे में पढ़ेंगे हम लोग यहाँ पे। इसके अलावा एक यूट्यूबर को गोवा के अंदर अब्यूज करने के लिए बंगाल सीएम को जो है वो पकड़ा गया। इसके अलावा यहाँ पे दो राज्यों के अंदर एक पंचायत आती है, तो भाई साहब के दो दो कार्ड है यहाँ पे देख सकते हो आप, वो यहाँ पे बताया गया, पेपर के लिए कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है गाइस, यहाँ पे भी कुछ खास नहीं है। तो हम लोग इसके बारे में डिस्कशन करेंगे और इस न्यूज के बारे में डिस्कशन करेंगे, दो के बारे में इंपॉर्टेंटली डिस्कशन करेंगे। चलिए तो सबसे पहले बात करते हैं तमिलनाडु को लेकर। देखिए तमिलनाडु ने टॉप किया है फूड सेफ्टी इंडेक्स के अंदर, गुजरात, महाराष्ट्र उसके बाद सेकंड और थर्ड के ऊपर है। तो यहाँ पे 20 टॉप राज्य जो है वो बताए गए फूड सेफ्टी के पॉइंट से, और fourth state food safety index है जो कि लॉन्च हुआ है। तमिलनाडु नंबर वन पे, गुजरात, महाराष्ट्र, हिमाचल, वेस्ट बंगाल, मध्य प्रदेश, केरला, उत्तराखंड, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश, कर्नाटका और राजस्थान, ये सारे के सारे रैंक है। रैंक पांच और आठ जो है वो दो राज्यों के द्वारा शेयर है जो कि करी गई है। वेस्ट बंगाल, मध्य प्रदेश सेम रैंक के ऊपर है, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश जो है वो सेम रैंक के ऊपर है, ठीक है गाइस। तो यहाँ पे ठीक है ये बताया गया, ये ओवरऑल रैंकिंग है। अगर इसी के तरीके से छोटे राज्यों की बात करूं, स्मॉलर स्टेट्स के बारे में बात करूं, तो ये तो बड़े राज्यों की, जो बड़े राज्य है ना उनकी पॉपुलेशन बताई गई है। छोटे राज्यों के अंदर सबसे ऊपर कौन होगा? ऑब्वियसली गोवा ही होगा, है ना। गोवा के बाद में आता है आपका मणिपुर, ये दोनों याद कर लीजिएगा। यूटीज के अंदर बात करें, यूटी के अंदर तो जम्मू एंड कश्मीर जो है वो सबसे पहले है, उसके बाद में आता है दिल्ली और उसके बाद में चंडीगढ़।
है ना। क्या हो गया इसको, हाँ, तो एक्चुअली के अंदर क्या कैटेगरीज इतनी डिवाइडेड है ना कि सभी को कुछ ना कुछ जो है वो रैंकिंग ठीक ठाक मिली गई है। बड़े राज्यों के अंदर 10 आ गए तो ऐसा लग रहा है कि 10 के 10 ही बहुत बढ़िया कर रहे हैं, है ना। और छोटे राज्यों के अंदर ये आ गए, यूटीज के अंदर ये आ गए। तो मनसुख मंडाविया जी जो है उन्होंने जो है यहाँ पे विनर्स को फैसिलिटेट भी किया। और स्टेट फूड सेफ्टी इंडेक्स जो है ये मेजर है कि कौन से राज्य है 5 पैरामीटर के ऊपर कितना अच्छा परफॉर्म कर रहा है। एक्चुअली के अंदर इसमें 5 पैरामीटर है जो कि इंक्लूड करे जाते हैं, समझ गए। वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे भी था कल के दिन, तो उसी के आ, दिन पे ये अनाउंसमेंट है जो कि यहाँ पे किया गया है। कई सारे इनिशिएटिव भी एफ डबल एस ए आई के द्वारा चलाए गए। आपको मालूम होगा ईट, क्या नाम था उसका, eat right research award launch करे गए थे, ईट राइट कैंपेन चलाया गया था, है ना। ऐसे कई सारे आयुर्वेद आहार नाम का एक कैंपेन चलाया गया था। तो ये सारे कैंपेन भी जो है वो चलाए गए थे, ठीक है गाइज, है ना। आ, दीप्ति राणे, आप एक काम कर सकते हैं, support at the rate smile for all society dot O R G की वेबसाइट के ऊपर, सॉरी मेल आईडी के ऊपर आप मेल कर दो, है ना, जो भी आपकी प्रॉब्लम है, support at the rate smile for all society dot O R G. तो आपकी प्रॉब्लम का जो भी समस्या है ना, उसकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन 24 आवर्स में आपको मिल जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं एफ डबल एस ए आई को लेकर ये एक ऑटोनोमस स्टैचुरी बॉडी है जो कि food safety and standard act 2006 में आया था, उसके अंडर में इसको सेटअप किया गया था और health and family welfare ministry के अंडर में ये काम करती है। दिल्ली के अंदर इसका हेडक्वार्टर है। जो एफ डबल एस ए आई है ये हमारे देश के अंदर फूड की क्वालिटी कैसे होगी उसके बारे में काम करती है, ठीक है गाइस, है ना। अब जैसे कि स्टैंडर्ड सेट करना, सेफ रखना फूड को, लाइसेंस देना किसी को, कंप्लायंसेस देना, इंस्पेक्शन करवाना, है ना। आपको मालूम है ना कि पनीर वाले के रेट मारते हैं, सारे पनीर जो है वो फर्जी निकलता है, मिठाई वालों के मारते हैं दिवाली के टाइम पे तो मिठाई जो है वो फर्जी निकलती है। तो ये काम करना जो है, इंस्पेक्शन करना ये बहुत ज़रूरी होता है। इसके अलावा टेस्ट करना फूड के स्टैंडर्ड्स को, ट्रेन और बिल्ड करना कैपेसिटीज को, सिटीजन तक, लोगों तक पहुंचाना, कौन सा फूड है जो कि उनको कंज्यूम करना चाहिए। तो ये सारे काम एफ डबल एस ए आई के हैं। इसके अंदर एक चेयरपर्सन होता है और साथ में 21 मेंबर्स होते हैं, जिसमें से 1/3 जो है वो महिलाएं होती है, ठीक है। चेयरपर्सन जो होंगे वो हमेशा सेंट्रल गवर्नमेंट अपॉइंट करेगी और इनके पास एक साइंटिफिक कमिटी भी होती है, पैनल भी होते हैं जो कि इनको एडवाइस करते रहते हैं, है ना। ऑल राइट, तो आप देख सकते हैं 2008 के अंदर फॉर्मेशन हुआ। राजेश भूषण अभी इसके चेयरपर्सन है, अरुण सिंघल अभी इसके एग्जीक्यूटिव सीईओ है, जिनको अभी यहाँ पे बना रखा है। आगे बात करते हैं दोस्तों जो कि है सीडीएस को लेकर। आप सभी को मालूम ही है हमारे देश में सबसे बड़ी पोजीशन है जो कि बनाई गई थी, जो कि हमारे तीनों आर्मी के हेड है ना उनसे भी ऊपर थी। तीनों जो है वो रिपोर्ट करते हैं किसको, सीडीएस को। सीडीएस रिपोर्ट करेंगे किसको, डिफेंस मिनिस्टर को, ठीक है। तो एक हाई प्रोफाइल पोजीशन है जो कि बनाई गई थी चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ, ताकि तीनों सर्विसेज के बीच में कोऑर्डिनेशन भी हो सके, है ना, ये भी बहुत जरूरी था।
तो पहले तो ये था कि जो हमारे जनरल है, जो तीनों आर्मी के हेड है ना, उनमें से ही किसी को बनाया जाता। अभी थोड़ा क्राइटेरिया चेंज कर दिया है। अभी जो थ्री स्टार वाले जो ऑफिसर्स है ना, उनको भी दोस्तों बनाया जाएगा। अगर थ्री स्टार वाला ऑफिसर बन गया तो प्रॉब्लम यह है कि फोर स्टार वाला जो ऑफिसर होगा ना, वो थ्री स्टार वाले को रिपोर्ट करेगा, क्योंकि थ्री स्टार वाला क्या बन चुका है, सीडीएस बन चुका है। हालांकि खैर थोड़ा ऐसा मुश्किल है कि किसी थ्री स्टार वाले को बना दिया जाए, लेकिन रूल्स के अंदर चेंज करके ये पॉसिबिलिटी है जो कि रख दी गई है। थ्री स्टार कौन से होते हैं? अपने जो लेफ्टिनेंट जनरल होते हैं, है ना, जिनकी दो लाख के आसपास की सैलरी होती है। लेफ्टिनेंट जनरल जो है ना, आ, वो थ्री स्टार वाले रैंक के अंदर आते हैं, जो सेकंड पोजीशन है मतलब आपके जनरल के नीचे, है ना। तो यहाँ पे आप देख सकते हो आने वाले कुछ दिनों के अंदर जो है वो आपको नए सीडीएस से जो कि अपॉइंट होते हुए देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे कुछ रूल्स है जो कि यहाँ पे चेंज करे गए। साथ में ये भी बोल दिया गया है कि कोई भी रिटायर्ड सर्विस चीफ है, है ना, यहाँ पे आप देख सकते हो अमेंडमेंट हुआ है तीनों के सर्विस रूल्स में, आर्मी, नेवी और एयरफोर्स के। अलाउ कर दिया गया है रिटायर्ड सर्विस चीफ को और थ्री स्टार ऑफिसर को कि वो भी एलिजिबल होंगे किसके लिए, कंट्री के टॉप मिलिट्री पोस्ट के लिए। तो अगर आपने कोई फॉर एग्जांपल किसी ने जल्दी रिटायरमेंट ले लिया हो या फिर कोई थ्री स्टार ऑफिसर हो तो वो भी आप एलिजिबल है जो कि बताया गया है। और रिटायर्ड ऑफिसर की एज जो है वो 62 से ऊपर है जो कि नहीं होनी चाहिए, क्योंकि 62 इसके अंदर लिमिट लगा रखी है, ठीक है, ताकि पहले जो है वो बन सके। इसके अलावा कई बार लोग जो है जल्दी रिटायरमेंट ले लेते हैं तो वो भी इनके लिए एलिजिबल है जो कि हो जाएंगे। चलो ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो। और सीडीएस जो है अब लेफ्टिनेंट जनरल के तौर पे जो पोजीशन के ऊपर है, थ्री स्टार पोजीशन के ऊपर है, वो भी अप्लाई कर सकता है, ठीक है। चलो इसके अलावा तो कुछ और खास नहीं है, तो ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है। और ठीक है, बस ये वाली बात है, और तो कुछ खास इसके अंदर है नहीं, है ना। एक डिपार्टमेंट ऑफ मिलिट्री अफेयर्स भी क्रिएट किया गया था जो कि पांचवा डिपार्टमेंट था मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर, जहां पे सीडीएस जो है वो फंक्शनिंग कर रहे थे एज ए सेक्रेटरी, ओके। और साथ में ये परमानेंट चेयरपर्सन बने थे चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के। और ये रिपोर्ट किसको करते हैं, प्रिंसिपल मिलिट्री एडवाइजर थे। जो सीडीएस है ना एक्चुअली के अंदर वो प्रिंसिपल्स है, जैसे हमारे साइंटिफिक एडवाइजर होते हैं, ओके, सिक्योरिटी एडवाइजर होते हैं, वैसे ये मिलिट्री एडवाइजर थे हमारे। मिलिट्री की जो भी चीजें होगी उसकी एडवाइस ये डिफेंस मिनिस्टर को करेंगे, डिफेंस मिनिस्टर फिर प्रधानमंत्री को करेंगे, ठीक है गाइस। तो सत्ताईसवां आर्मी चीफ जो थे बिपिन रावत जी, उनको बनाया गया था, लेकिन अभी कुछ टाइम पहले जो है उनकी मृत्यु हो गई थी। उनकी आ, उनकी वाइफ और बारह लोगों के साथ में एक चॉपर क्रैश के अंदर, ये आठ अक्टूबर आठ दिसंबर को हुआ था दो हज़ार इक्कीस के अंदर। उसके बाद से ये पोजीशन जो है वो खाली पड़ी है। मैं जो यहाँ पे बात कर रहा हूँ थ्री स्टार की, मैं इसके बारे में बात कर रहा हूँ, ठीक है गाइस। फील्ड मार्शल तो पोजीशन आपको मालूम ही है, दो ही बार मिली है आज तक किसी को, करियप्पा जी और मानेकशॉ जी को। उसके बाद में जनरल होते हैं, पहले तो सिर्फ क्या जनरल वाले लोग ही थे, अभी एक स्टेप और पीछे जाके लेफ्टिनेंट जनरल वाले लोगों को भी इसके अंदर एलिजिबल है जो कि कर दिया गया है, ठीक है। होपफुली आपको पता होगा कि आर्मी के अंदर पोजीशंस कैसे कैसे होती है। आर्मी के अंदर क्या होता है, सबसे पहले लेफ्टिनेंट बनता है, फिर कैप्टन बनता है, उसके बाद में है ना आपके मेजर बनता है, फिर लेफ्टिनेंट कर्नल है, कर्नल है, ब्रिगेडियर है, उसके बाद में फिर आपके मेजर जनरल है, लेफ्टिनेंट जनरल है, उसके बाद में जनरल है, है ना, इस तरीके से पोजीशन होती है, ठीक है गाइज।
हाँ मनीष, मैंने पीडीएफ दो दिन की नहीं सारे दिन की दे रखी है। Current affairs by Bhunesh sir करके एक टेलीग्राम ग्रुप है जहाँ पे 56 57,000 के आसपास लोग होंगे। मेरे नाम पे बहुत सारे और भी फर्जी बने हुए हैं, वो मेरे नहीं है, जो ऑलरेडी है है ना, वो दूसरा है। ठीक है, मैं आपको दे देता हूँ, यहाँ पे लिंक दे देता हूँ, just give me a second, एक बार रुक जाओ, मैं आपको लिंक दे देता हूँ। 59,000 के आसपास है, इस वाले ग्रुप को ज्वाइन कर लेना, इसके अंदर आपको सारी पीडीएफ जो है वो मिल जाती है। ये वाला ले लो, ये वाला ओरिजिनल है, बाकी सारे फेक है। चलो नेवी के बारे में बात करें तो नेवी के और ये एयरफोर्स के मालूम होंगे आपको, अगर आपने कोई डिफेंस का एग्जाम दिया है तो, है ना, बहुत ही बच्चों वाला सवाल है, ठीक है, देख लेना ये सब। चलिए आगे बात करते हैं पेज नंबर सात दोस्तों, यहाँ पे बात करेंगे किसको लेकर, इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट को लेकर। तो देखो इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है जो कि आज के टाइम पे इन्वायरमेंट के लिए बन गई है। हम लोग मोबाइल फोन, एयरफोन, फलाना ढिमकाना, इतना ज़्यादा इलेक्ट्रॉनिक्स के साथ में आसपास आ, आसपास हमारे आसपास है ना कि हम लोग चाहकर भी नहीं बच सकते, क्योंकि ज़माना टेक्नोलॉजी का यार, आपको चीज़ें सीखने के लिए हर जगह पे आपको टेक्नोलॉजी का कहना कहीं यूज़ है जो कि करना पड़ता है, तो इसलिए इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट भी उतना ही हो रहा है। तो आप होता क्या है वैसे तो क्या है, देखो होना क्या चाहिए रियल प्रैक्टिकली तो कि आप इलेक्ट्रॉनिक यूज़ करो, उसको सही जगह पे डंप करो, उसी इलेक्ट्रॉनिक्स को रीसाइकिल करके वापस से नया प्रोडक्ट बना के वापस से मिल जाए, तो क्या होगा कि वेस्ट जो है ना वो नहीं होगा, चीज़ें रिसाइकल हो जाएगी। अभी प्रॉब्लम क्या है कि अगर हम लोग एक हज़ार किलो टन ई वेस्ट प्रोड्यूस करते हैं 2019-20 के अंदर, ये बोला गया किसके द्वारा, सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के द्वारा, उन्होंने एक रिपोर्ट है उसके अंदर बताया। लेकिन जो global e waste monitor report है ना जो कि यूएन के द्वारा दी जाती है, उन्होंने कहना है कि एक हजार नहीं, आपने तीन हजार किलोटन ई वेस्ट है जो कि जनरेट किया है। ओके, उनका डाटा जो है वो कंजप्शन के ऊपर और इलेक्ट्रॉनिक और इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट की जो लाइफ होती है ना उसके ऊपर बिहाफ के ऊपर बताया है। और सिर्फ दस परसेंट ही ई वेस्ट है जो कि हमारे यहाँ पे जनरेट होता है, जिसको कलेक्ट किया जाता है। हम लोग पूरी दुनिया में थर्ड नंबर के ऊपर ई वेस्ट जनरेट करते हैं आफ्टर द यूएसए और चाइना। चाइना सबसे ज्यादा, सेकंड पे यूएसए, थर्ड पे इंडिया है। समझ गए मेरी बात? तो हमें यहाँ पे जरूरी क्या है कि हम उसको प्रॉपर रिसाइकल करने, वरना एनवायरनमेंट क्या हो जाएगा, कंटेमिनेट हो जाएगा। वही चीजें जो कि यहाँ पे बताई गई है, एनवायरनमेंट कंटेमिनेट होगा तो आपकी बॉडी पे भी इंपैक्ट पड़ेगा। तो जनरेशन तो देखिए हम लोग जनरेट तो हमने देखो काफी ज्यादा किया, लेकिन हमारा कलेक्शन जो है ना वो बहुत कम है। देखो कितना नीचे की तरफ कलेक्शन है, तो चार पांच परसेंट ही होता है। वैसे अगर प्रैक्टिकली अगर बात करूँ तो चार पांच परसेंट ही टोटल का हम लोग उसको रिसाइकल कर पाते हैं। इसके अलावा ठीक है, यहाँ पे राज्यों के अकॉर्डिंगली बताया गया है। और ये देखिए number of e waste collection centre कितने हैं वो बताया गया। तो कलेक्शन सेंटर ही एक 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 राज्य के अंदर एक एक कलेक्शन सेंटर बना रखे हैं, तो ऑलरेडी कलेक्शन सेंटर ही जो है वो बहुत कम है मतलब। तो 96% जो इंडिया की कैपेसिटी है वो वेस्ट बंगाल के पास में है, ये भी यहाँ पे बताया गया है। ये देखिए ऑथराइज कैपेसिटी जो है ना वो वेस्ट बंगाल के पास में सबसे ज्यादा, एक प्लांट है वेस्ट बंगाल में लेकिन उसकी कैपेसिटी बहुत ही अच्छी है, ओके। लेकिन जो वेस्ट कलेक्ट किया गया है वो देखिए मात्र 0.8% किया गया है, तो ये बहुत ही कम नंबर है। ऑलराइट, आगे बात करते हैं। तो ई वेस्ट क्या होता है? कोई भी इलेक्ट्रॉनिक या इलेक्ट्रिकल प्रोडक्ट है जिसको डिस्कार्ड कर दिया गया है, जिसको काम में नहीं लिया जाता, वो आपका इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट है, है ना। हम लोग सिर्फ 4 से 5% ही इसको रिसाइकिल कर पाते हैं। इसके अलावा आप इसको क्या कर सकते हो, वापस से साइंटिफिक मैनर में रिसाइकिल करके काम में ले सकते हो। वही चीज़ें जो कि आप पे बताई गई है। इसके अलावा ये देख सकते हो दुनिया के टॉप 3 कंट्रीज में चाइना, यूएसए और उसके बाद इंडिया। तो ये रैंकिंग आपसे पूछेंगे तो ध्यान रखिएगा। According to the global e waste monitor report जो यूएन के द्वारा दी गई, हमने 3200 किलोटन ई वेस्ट है जो कि प्रोड्यूस किया है, उनका ये मानना है। चलिए इसके अलावा इसके अंदर जो भी इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट होते हैं इसमें बहुत सारे मेटल होते हैं जो कि नुकसान पहुंचाते हैं, जैसे कि लेड है। अब ये आपको सर्किट बोर्ड में मिलेगा, लाइट बल्ब में, टेलीविजन बैटरीज में। ये आपको cardiovascular, neuro development problem create करेगा। पेपर में पूछते हैं, बायोलॉजी के बहुत ही बढ़िया सवाल है जो कि बहुत ही इजीली आप क्रैक कर सकते हो। कैडमियम है, कैडमियम कहाँ मिलेगा? प्रिंटर के अंदर, इंक के अंदर, जो प्रिंटर इंक है ना, टोनर में, बैटरीज में, मोबाइल फोन में वो मिलेगा। आपके रिनल और बोन के लिए नुकसान करता है। मरकरी है, स्विचेस के अंदर, मॉनिटर के अंदर, आपके एलसीडी स्क्रीन के अंदर, इन सब में आपके ये भी न्यूरो डेवलपमेंट की प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। निकिल है, ये बैटरीज के अंदर एलर्जी लीवर का काम, लिथियम बैटरीज लंग डैमेज करेगा, है ना। बैरियम है, आपके फ्लोरोसेंट लैंप्स में आता है, ये भी न्यूरो जनरेटिव डिजीज। तो न्यूरोलॉजिकल जो प्रॉब्लम है ना वो ज्यादा क्रिएट कर रहे हैं ये लोग, अगर आप देखोगे तो अच्छे से, है ना। बर्लेनियम है, कंप्यूटर के एक्सरे मशीन में मिलता है, ये कैंसर और लंग डिजीज क्रिएट करेगा। तो ये सारे आपके बायोलॉजी के क्वेश्चन है जो कि पेपर के अंदर डायरेक्टली आते हैं। आगे बात करते हैं पेज नंबर 12 की तरफ। यहाँ पे दोस्तों एक नई बॉडी है जो कि बनाई गई है मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के द्वारा, तो उसके बारे में बात करेंगे, इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा तो कुछ खास और इस पेज के ऊपर नहीं है, ठीक है, ठीक है, इसके बारे में बात करेंगे। देखिए यहाँ पे सबसे पहले एक नई बॉडी है जो कि एयर स्पोर्ट्स के लिए बनाई गई है। एयर स्पोर्ट्स क्या होता है वैसे? हमारे यहाँ पे देखो एक नई फेडरेशन बनाई गई है जिसका नाम दिया गया है air sports federation of India, ASFI। जैसे कि हमारा बीसीसीआई है, हॉकी इंडिया फेडरेशन है, हमारा फुटबॉल फेडरेशन है, वॉलीबॉल है, बास्केटबॉल है, उसी तरीके से एयर स्पोर्ट्स का भी फेडरेशन है जो कि बनाया गया है, पहली बार बनाया गया है, ताकि हमारे देश में पैराग्लाइडिंग, हॉट एयर बलून, इन सबको भी स्पोर्ट्स के तौर पे देखा जाए। अभी तो सिर्फ ये एडवेंचर स्पोर्ट्स होते हैं, लेकिन अगर आप बाकी देशों में देखोगे ना तो ये प्रॉपर स्पोर्ट्स माने जाते हैं, प्रॉपर टूर्नामेंट्स होते हैं इंटरनेशनली, लोग पार्टिसिपेट करते हैं, करियर बनाते हैं, नौकरियां प्रोड्यूस होती है। तो इसका पोटेंशियल जो है इस इंडस्ट्री का बहुत ज़्यादा है, एक लाख नौकरी है जो कि प्रोड्यूस हो सकती है। अभी हमारे यहाँ पे जो इसका बिजनेस है वो सिर्फ और सिर्फ अस्सी से सौ करोड़ का है, लेकिन जो पोटेंशियल है ना इसका वो एक हजार करोड़ का पोटेंशियल है। तो आप देख सकते हो गैप अभी हमारे यहाँ पे बहुत ज्यादा है, इसीलिए ये ऑर्गेनाइजेशन है जो कि बनाई गई है। अभी क्या काम करेगी, रेगुलेशन का काम करेगी, सर्टिफिकेशन का काम करेगी, है ना, अवार्ड्स का काम करेगी, टूर्नामेंट करवाने का काम करेगी, ताकि वापस से दोस्तों पैराग्लाइडिंग में भाई लैंड करा दे वाले लोग हमें देखने को ना मिले। <laughs> ठीक है, तो भाई लैंड करा दे, पाँच सौ रुपये एक्स्ट्रा ले लियो, याद है ना आपको, तो वो पैराग्लाइडिंग का वाला मुद्दा था। <laughs> ओके, तो अगर पहले से थोड़ा सा बताया, बताने पे भी कोई फर्क नहीं पड़ता, तो बाद में पता लगा उसको कि ये तो बहुत ही डेंजरस है, लेकिन ठीक है, मतलब डेंजरस होता नहीं है, लेकिन उस भाई को बहुत ज़्यादा डर लग रहा था, तो भाई लैंड करा दे ज़्यादा वो किस्सा बन गया। <laughs> तो लेकिन बहुत ही इजी स्पोर्ट्स है ये, कोई एडवेंचर स्पोर्ट्स भी नहीं माने जाते पैराग्लाइडिंग, और ये बहुत ही बच्चों वाले गेम, बच्चों वाली चीज़ें होती है, लेकिन ये एक स्पोर्ट है, कहने का मेरा मतलब है अगर आप इसको प्रॉपर स्पोर्ट्स की तरह लोगे तो काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होगा। तो ज्योतिरादित्य सिंधिया जो मिनिस्टर ऑफ सिविल एविएशन है, उन्होंने ही दोस्तों इसको एयर स्पोर्ट्स पॉलिसी है जो कि बनाई है। अब इसके अंदर क्या किया गया है, इसके अंदर फोर गवर्नेंस मैकेनिज्म बनाया गया है, चार लेवल बनाए गए हैं। सबसे ऊपर तो नेशनल एसोसिएशन होगी जो मैंने लिखी है, उसके नीचे आपके इंडिविजुअल स्पोर्ट्स होंगे, जैसे पैराग्लाइडिंग का अलग हो गया, हॉट एयर बलून का अलग हो गया, है ना, इस तरीके से। उसके बाद रीजनल सेंटर्स होंगे, फिर डिस्ट्रिक्ट लेवल की यूनिट होगी। तो चार यूनिट है जो कि यहाँ पे बनाई गई है, समझ गए। और इनकी जो हेड होगी वो मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के अंडर के अंदर होगी। ये ऑर्गेनाइजेशन ग्लोबल platform के ऊपर रिप्रेजेंट करेगी इंडिया के एयर स्पोर्ट्स को, जो कि वर्ल्ड एयर स्पोर्ट्स फेडरेशन के अंदर, ये दिख रहे हो यहाँ पे वर्ल्ड एयर स्पोर्ट्स फेडरेशन, तो वहां पर ये इंडिया को रिप्रेजेंट करेगी अलग अलग स्पोर्ट्स के अंदर। चलिए, क्या पेनल्टी लगानी है, क्या सर्टिफिकेशन करना है, है ना, कंपटीशन कहाँ पे करवाना है, कैसे करवाना है, ये सारे काम करेगी। चलिए, इसके ऊपर अट्ठारह से लेकर अट्ठाईस परसेंट तक का जीएसटी जो है वो इंक्लूड किया जाता है एयर स्पोर्ट के ऊपर, और उसको भी कम करके बोला जा रहा है कि हमें इसको मोटिवेट करना है तो इसको जीएसटी घटा के पांच परसेंट है जो कि कर देना चाहिए, समझ गए। राजस्थान के अंदर हॉट एयर बलून, जो राजस्थान बहुत बड़ा राज्य है, लेकिन राजस्थान में मात्र आपको सिर्फ दो हॉट एयर बलून मिलेंगे इतने बड़े राजस्थान के अंदर, एक पुष्कर में और एक जयपुर में, एक ही कंपनी के दो हॉट एयर बलून है। आपको मालूम है ना हॉट एयर बलून में क्या होता है कि इसमें लोग बैठे हुए होते हैं, इसके अंदर पंद्रह बीस लोग हैं जो कि बैठे हुए होते हैं और काफी हाइट तक जाता है ये, और ऊपर से आपको काफी अच्छा दिखता है, बहुत बड़ा बलून होता है, इसकी गैस होती है इसके अंदर, कौन सी गैस यूज होगी इसमें, हीलियम या हाइड्रोजन, दोनों लाइट गैस है तो ऊपर चल जाती है, है ना, तो ये गैस यूज करी जाता है, काफी बड़ा होता है। मतलब अभी मैं जब टर्की गया था तो वहां पे एक सिटी है कैपाडोकिया करके, वो फेमस ही इसके लिए है। तो मैं कुछ फोटो दिखाता हूँ आपको, काफी काफी अमेजिंग है। देखो ये पूरी सिटी जो है वो हॉट एयर बलून के लिए बहुत फेमस है। तो यहाँ पे इस तरीके से वैलीज है, और पूरे शहर में मॉर्निंग के अंदर आपको इस तरीके से हॉट एयर बलून देखने को मिलता है, है ना। तो ये पूरी दुनिया में सिटी फेमस है इस चीज़ के लिए। तो ये पूरे सिटी का जो गुजारा चल रहा है वो इसी के ऊपर चल रहा है। तो आप देख सकते हो कि एक स्पोर्ट आपने डेवलप किया और पूरे शहर के लोगों को काम मिल गया, क्योंकि पूरी दुनिया भर से लोग यहाँ पे सिर्फ यही देखने आते हैं। तो और इस वैली के अंदर इस तरीके से हॉट एयर बलूनिंग है जो ये लोग करवाते हैं, मतलब काफ़ी ब्यूटीफुल है, देख रहे हो, ठीक है, इस तरीके से। तो उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा। और इसकी जो प्राइस होती है वो इंडिया के अंदर मेरे ख्याल से बारह या पंद्रह हज़ार रुपये पर हेड के हिसाब से होती है। पैराग्लाइडिंग का जो कॉस्ट होता है वो भी पाँच से आठ हज़ार रुपये के बीच में होता है। हालांकि कई बार लोग पाँच सौ रुपये एक्स्ट्रा देने को भी रेडी हो जाते हैं जल्दी नीचे उतारने के लिए। हालांकि जल्दी नीचे कोई उतार नहीं सकता, एक बार उड़ गया तो उड़ गया, उसके बाद नीचे उतारने का कोई स्कोप नहीं है उसके अंदर। ठीक है गाइस, आगे बात करते हैं, आगे बात करते हैं चीता को लेकर, है ना। चीता भी पीता है, याद है आपको, एक ऐड आया करता था किस जमाने में। तो चीता लेकिन हमारे यहाँ पे है नहीं, तो पीता तो कहाँ से होगा जब चीता ही नहीं है तो। तो बात ऐसी है कि पहला बैच जो है वो चीता का काफ़ी सालों से बात हो रही है कि हमारे यहाँ पे आएगा। अब हो सकता है आने वाले कुछ दिनों में देखने को मिले। कूनो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो कि मध्य प्रदेश में है, वहां पर इस अगस्त के अंदर लाया जाने के लिए बोला गया है। पिचहत्तर साल हमारे देश की आज़ादी को हो चुके हैं, उसी के उपलक्ष्य में पांच एनिमल जो एक्सटिंक्ट हो चुके हैं इंडिया में, उसमें से एक चीता भी था जो कि 1950 के बाद से गायब हो गया। तो साउथ अफ्रीका से और नामीबिया से दोनों से भी ला सकते हैं, एक कंट्री से भी ला सकते हैं। कुछ एक वाइल्ड लाइफ एक्सपर्ट है जो कि दोनों कंट्री से इंडिया के अंदर लाने वाले हैं, साइट को विजिट करेंगे, उसके बाद में चीता को यहाँ पे भेजेंगे। चीता को क्या लंबे ग्रासलैंड चाहिए होते हैं भागने के लिए, है ना। चीता भागता बहुत है मतलब, तो उसको क्या छोटे छोटे से ग्रासलैंड चाहिए होते हैं लंबा भागने के लिए। तो इस हमारे पास ऐसा हैबिटेट था नहीं एक्चुअली के अंदर जहाँ पे वो सर्वाइव कर सके, लेकिन होपफुली अभी हमने काफ़ी काम किया है कूनो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के ऊपर, तो वहाँ पर ये अवेलेबिलिटी हो जाएगी। आगे बात करते हैं दोस्तों, नेक्स्ट है जो कि है आपके लिए डोमेस्टिक एयर पैसेंजर ट्रैफिक उतना ही हो चुका है जितना कि प्री कोविड के ऊपर था, वापस से फ्लाइट्स और बाकी सब चीज़ें उसी लेवल के ऊपर पहुंच चुकी है। हमारे लिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट है दोस्तों जो कि है एप्पल को लेकर। देखो भाई एप्पल को एक बहुत बड़ा नुकसान है जो कि हुआ है। देखो एप्पल कंपनी जो है ना, देखो यहाँ पे दो एक, एक और छोटी सी न्यूज़ है, ये वाली भी है, ए के चौधरी की बहुत ही छोटी सी न्यूज़ है, लेकिन आप, आपको मालूम है कि हम लोग कवर करते हैं, चाहे छोटी हो चाहे कैसी भी हो। नए एमडी बनाए गए हैं एसबीआई के दोस्तों आलोक कुमार चौधरी को। इतनी सी बात है, ध्यान रखिएगा, लेकिन पेपर के लिए जरूरी है, बैंक के एग्जाम के लिए, ठीक है। पहले तो था ये इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया, उन्नीस सौ इक्कीस में इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया बना। उससे पहले तीन बैंक थे, कलकत्ता, बॉम्बे, मद्रास, तीनों मिलकर बने इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया, और पचपन में ये बना एसबीआई। ओके, उसके बाद में सबसे पहले कलकत्ता का बैंक आया 1806 में, फिर आया बॉम्बे का, फिर आया मद्रास का, है ना। मुंबई में हेडक्वार्टर है इसका, बाईस हजार ब्रांचेज है, साठ हजार ज्यादा एटीएम है, इंटरनेशनल भी काम करती है, इकतीस देशों के अंदर एसबीआई काम करती है। दिनेश कुमार है जो कि अभी इसके चेयरपर्सन बने हुए हैं, ठीक है। आगे बात करते हैं जो कि एप्पल को लेकर है। देखो भाई एप्पल जो है वो बहुत ही बहुत ही खतरनाक लेवल के ऊपर काम करती है। हालांकि एप्पल के प्रोडक्ट जो है वो उसकी वैल्यू को जस्टिफाई करते हैं, लेकिन ये लोग इतने वो है ना चिन्नी चोर है कि एक चार्जर भी फ्री में नहीं देते। मतलब जब मैंने लिया था मोबाइल तब तो नहीं दिया था, मतलब मैंने दो हज़ार रुपये का अलग से लिया था और मेरा दिमाग खराब हो गया था। मैंने कहा चार्जर फ्री नहीं दे रहे हो क्या? पहले तो चार्जर, ईयरफोन, पता नहीं क्या क्या फ्री आ जाया करता था। अभी जब मैंने एक दो साल पहले लिया था तो फ़ोन ख़राब हो गया था बिल्कुल ही, तो <laughs> उस टाइम पे चार्जर भी दो हज़ार रुपये अलग से लगे थे, मतलब, है ना। तो क्या होता है, एप्पल अपनी एक्सेसरीज को भी अलग से बेचता है ताकि उससे भी उसको काफ़ी रेवेन्यू जनरेट होता है। और एप्पल की प्रॉब्लम ये है कि इसके सारे डिवाइसेस के चार्जर भी अलग अलग है। लैपटॉप का चार्जर अलग है, मोबाइल फ़ोन का चार्जर अलग है, घड़ी का चार्जर अलग है। ये नहीं कि कुल मिला के एक आधी चार्जर बना दो ताकि सब में काम में हो जाए तो जनता के लिए आसानी हो जाए, नहीं, लेकिन ऐसा क्यों? <laughs> ठीक है, हर चीज़ का अलग चार्जर होगा ताकि अगर किसी का ख़राब हो जाए या कोई बात हो जाए तो उनको अलग से पे करना पड़े। तो इसी से दोस्तों यूरोपियन यूनियन भी काफ़ी परेशान थी। और क्या होता था कि ये लोग बार बार चार्जर का भी शेप चेंज कर देते हैं ताकि कॉपी पेस्ट भी ना हो सके। चाइनीज लोग क्या करते हैं, कॉपी करके सस्ते बेचना चालू कर देते हैं, ये लोग और उसके ऊपर इनोवेशन करते रहते हैं, काम करते रहते हैं। तो यूरोप का जो है उन्होंने दिमाग खराब हो गया, उन्होंने बोला बात ऐसी है सुनो, एंड्रॉयड वालों को और एप्पल वालों को दोनों को बुलाया और बोला बात ऐसी है, हम हमारे देशों के अंदर सिंगल चार्जर है जो कि अप्लाई करेंगे। अब तुम्हें जो है चार्जर बनाने हैं, यूरोप में बेचने हैं, तो तुम्हें इसी तरीके का चार्जर बनाना पड़ेगा। तो कभी यहाँ पे क्या हो गया दोस्तों कि ब्लो टू एप्पल, पूरी यूरोपियन यूनियन ने क्या बोल दिया कि वो एक सिंगल चार्जिंग पोर्ट के साथ में जाएंगे और उन्होंने बोल दिया टाइप सी जो, जो है वो हम लोग इंप्लीमेंट करेंगे और इस 2024 के बाद से हर घर में हर जगह पे एक ही पोर्ट होगा और वो टाइप सी का होगा। बात ऐसी है, ठीक है। तो अभी क्या होता है कि आप जब इंटरनेशनल जाते हो ना तो हर जगह पे सॉकेट अलग होते हैं, हर जगह पे चार्जर के अलग होते हैं, तो इन्होंने टाइप सी जो है वो कंपलसरी कर दिया, ठीक है गाइस। तो Apple will have to change the connector on iPhones. तो जो कनेक्टर आते हैं ना आईफोन के, उनको चेंज करने की जरूरत है यूरोप में 2024 के बाद से, क्योंकि यूरोपियन कंट्रीज ने, लॉ मेकर्स ने बोल दिया है कि वो सिंगल मोबाइल चार्जिंग पोर्ट है जो कि मोबाइल फोन के लिए काम में लेंगे, टैबलेट्स के लिए, कैमरा के लिए। कैमरा हो, टैबलेट हो, मोबाइल फोन हो, तीनों के लिए सिंपल है, टाइप सी है जो कि काम में लिया जाएगा, ठीक है। कई सारी कंपनीज जो है वो कॉमन सोल्यूशन के ऊपर, इनको पहले बोला था कि आपस में मिलकर तुम लोग देख लो सारी कंपनी को, सारी कंपनी आपस में मिलकर सोल्यूशन पे पहुंच नहीं पाई। तो ब्रुसेल्स ने पहले जो है बेल्जियम ने इंप्लीमेंट किया इसको, उसके बाद में बाकी देशों में भी आवाज उठी, उसके बाद में एंड्रॉयड और आईफोन दोनों वालों को बुलाया और बोला कि एक मोबाइल फोन अप्लाई कर दो, बात खत्म करो, ठीक है। ये वाली बात है जो कि यहाँ पे हो चुकी है। आप देख सकते हो आजकल बहुत सारे तरीके के चार्जेस चार्जर आते हैं, है ना, पता भी नहीं चलता कौन सा किसके अंदर फिट होगा। पहले ये था टाइप ए, फिर बी आया, अभी ये फिर माइक्रो यूएसबी भी आ गया था, फिर अभी टाइप सी चल रहा है। तो अलग अलग जगह पे अलग अलग चार्जर जो है वो टाइम टू टाइम ये लोग चेंज करते रहते हैं। तो पुराना वाला चार्जर भी नए वाले मोबाइल में काम नहीं आता है ना, ठीक है।
चलिए और ठीक है, आगे बात करते हैं फाइनेंशियल एक्सप्रेस के अंदर। फाइनेंशियल एक्सप्रेस की बात करें तो यहाँ पे वर्ल्ड बैंक को लेकर यहाँ पे बताया गया है कि वर्ल्ड बैंक ने इंडिया की जो ग्रोथ रेट है उसके बारे में बताया है, है ना। हॉट एयर बलून गैस में ब्यूटेन यूज होता है, ब्यूटेन भी यूज होता है, सही बोल रहे हो। आ, प्रोपेन या ब्यूटेन में से एक गैस है जो कि हॉट एयर बलून में यूज होती है, और साथ में हीलियम हाइड्रोजन तो होती होती है वो तो खैर, साथ में प्रोपेन या ब्यूटेन में से भी एक गैस काम में होती है। तो एक बार गूगल सर्च कर लेना, दोनों में से एक, एक होती है, ठीक है। तो वर्ल्ड बैंक ने दोस्तों इंडिया की ग्रोथ रेट को थोड़ा ट्रिम कर दिया है और साढ़े सात परसेंट है जो कि बताया है। पहले आठ परसेंट ग्रोथ किया था बोला था, लेकिन अभी साढ़े सात परसेंट बोला है क्योंकि महंगाई बहुत ज़्यादा है, सप्लाई चेन के अंदर डिस्ट्रप्शन है, यूक्रेन रशिया का कॉन्फ्लिक्ट भी चल रहा है, तो उसके वजह से भी प्रॉब्लम है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो सबने जो है फोरकास्टिंग जो है वो क्या क्या करी है, ये आपके पेपर के लिए इंपॉर्टेंट है। बैंक के एग्जाम में आता है, बाकी किसी एग्जाम में नहीं आता। वर्ल्ड बैंक ने तो बोला है साढ़े सात परसेंट, I am F ने एट पॉइंट टू, S and P ने सेवन पॉइंट थ्री, मूडीज ने एट पॉइंट एट, फिंच ने एट पॉइंट फाइव बताई है, मॉर्गन स्टैनले ने सेवन पॉइंट सिक्स और आरबीआई ने भी सेवन पॉइंट टू है जो कि इस साल की बाईस तेईस के लिए बोला है, ठीक है गाइस। आगे बात करते हैं वर्ल्ड बैंक की। 1944 के अंदर इसका फॉर्मेशन हुआ, वॉशिंगटन डीसी में हेडक्वार्टर है। दो कंट्रीज से मिलकर वर्ल्ड बैंक बनता है, आईबीआरडी और आईडीए। आईबीआरडी जो है वो देता है मिडिल इनकम कंट्रीज को लोन, है ना, जैसे कि इंडिया है, और आईडीए लो इनकम कंट्रीज जैसे कि अफ्रीकन कंट्रीज है उनको लोन देता है। आईबीआरडी के 189 कंट्रीज मेंबर है और आईडीए के 174 है। आईडीए से अगर आप पैसा लेते हो तो आपको कोई इंटरेस्ट देने की जरूरत नहीं पड़ती है। आईबीआरडी में आपको थोड़ा बहुत इंटरेस्ट है जो कि देना पड़ता है। डेविड मालपास प्रेसिडेंट है, अंशुला कांत अभी यहाँ पे एमडी एंड सीएफओ है जो कि बनी हुई है। चीफ इकोनॉमिस्ट यहाँ पे कौन है, कार्मेन करके है, ठीक है गाइस। इनका वर्ल्ड बैंक ग्रुप भी है। वर्ल्ड बैंक ग्रुप में पांच ऑर्गेनाइजेशन आती है, देख रहे हो, एक तो दो तो ये हो ही गई, एक आपका इंटरनेशनल फाइनेंस कॉर्पोरेशन जो कि प्राइवेट सेक्टर को लोन देता है, एक है मीगा, कोई डिस्प्यूट हो गया कंट्री कंपनी में उसको रिजॉल्व करेगा, और लास्ट है सेटलमेंट को लेकर एक और ऑर्गेनाइजेशन। तो ये पांच ऑर्गेनाइजेशन मिलकर है जो कि वर्ल्ड बैंक ग्रुप बनाती है। अभी यहाँ पे वोटिंग पावर की बात करूं तो अगर आप देखोगे कि जो चार ऑर्गेनाइजेशन है आईबीआरडी, इसमें यूएसए, जापान, चाइना के पास सबसे ज्यादा वोटिंग पावर है, हमारे पास सातवें नंबर पर है। लेकिन आईएफसी के अंदर हमारे पास छठे नंबर पे सबसे ज्यादा वोटिंग राइट्स है, यूएसए जापान कॉमन है। फिर आईडीए के अंदर भी यूएसए जापान कॉमन कॉमन है और हम लोगों के पास में सातवें नंबर पे वोटिंग शेयर है। और मीगा के अंदर भी जापान, यूएसए जापान टॉप पर है और हम लोगों की वोटिंग राइट थोड़े से नीचे है। मीगा के अंदर हम लोग नौवें नंबर के ऊपर है। ऑल राइट, जनसत्ता के बारे में बात करें तो कुछ खास यहाँ पे फ्रंट पेज पे नहीं है। ये न्यूज बहुत ही बड़ी न्यूज है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में बात करेंगे कि कैंसर का के ट्रीटमेंट को लेकर दोस्तों बहुत सालों से बात चल रही है, लेकिन फाइनली जो है ना वो सक्सेस है जो कि मिल गई है। तो कैसे कैंसर के ट्रीटमेंट के ऊपर सक्सेस मिली है उसके बारे में जानेंगे। ये वाली न्यूज भी इंपॉर्टेंट है जो कि इन्वायरमेंट इंडेक्स के बारे में बताया गया है, जहां पे हमारी रैंकिंग दुनिया के लास्ट कंट्री के अंदर बताई गई है, सबसे ज्यादा हमारे एनवायरमेंट खराब बताया गया है। तो सबसे पहले बात करेंगे कैंसर को लेकर। आप यहाँ पे देख सकते हैं पहली बार ऐसा हुआ है कि कैंसर के इलाज जो है वो कामयाब हुआ है।
तो क्या हुआ था कि छह महीने पहले बारह मरीज है ना, उनके ऊपर टेस्टिंग स्टार्ट करी गई थी। उनके पास उनको रेक्टल कैंसर था, रेक्टम कैंसर था, है ना, रेक्टल कैंसर था उनको और बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम चल रही थी। देखो कैंसर एक ऐसी बीमारी है जो कि पहली बात तो उसके कारण ही नहीं पता, इतने सारे कारण है, मतलब पोल्यूशन भी उसका एक बहुत बड़ा मेजर कारण है, आपका फूड बहुत बड़ा मेजर कारण है, बहुत सारे अनगिनत कारण है। आपकी बॉडी के अंदर गांठ बनती है, जब वो गांठ थोड़ी बड़ी हो जाती है ट्यूमर बन जाती है और फिर आपकी बॉडी के अंदर वो जो सेल्स है कैंसर सेल्स, वो पूरी बॉडी में फैलने लगते हैं और आपकी बॉडी को नुकसान पहुंचाते हैं। तो क्या होता है कि अभी तक कोई भी ऐसी मेडिसिन नहीं थी जो कि उस कैंसर सेल्स को जो है वो खत्म कर सके। खत्म करने का तरीका क्या था कि आपको सर्जरी करवानी पड़ेगी, कीमोथेरेपी करवानी पड़ेगी, आपको रेडिएशंस यूज करने पड़ेंगे। अब जब कीमोथेरेपी करवाते हो तो वो अपने आप में बहुत बड़ा टॉर्चर है, इतनी ज़्यादा हीट बॉडी में डाली जाती है, आपके बाल चले जाते हैं, बॉडी वीक हो जाती है, आपको रिकवरी करने में सालों लग जाते हैं, है ना। अब इस पूरी ट्रॉमा से बचाने के लिए क्या किया गया, एक्सपेरिमेंट किया गया, बारह लोगों के ऊपर छह महीने पहले उनको मेडिसिन गोलियां दी गई, है ना, और उस मेडिसिन का नाम था डॉस डॉस्टर लिम्बे लिमेब, डोस्टालिमैब दवा थी। छह महीने तक उनको तीन सप्ताह के लिए देने के लिए बोला गया और जब छह महीने बाद में उनकी बॉडी का स्कैन किया गया और देखा गया कि उनकी बॉडी में कितने कैंसर सेल है, तो सारे के सारे दोस्तों कैंसर सेल जो है वो मर चुके थे। तो ये New England Journal of Medicine के अंदर जो है इसका प्रकाशन है जो कि हुआ है और बहुत बहुत ही अमेजिंग एक्सपेरिमेंट है। अगर ये थोड़ा सक्सेसफुल हो गया, अगर आ, जल्दी अगर ह्यूमन ट्रायल के बाद में अगर ये पब्लिकली अवेलेबल हो गया तो यकीन मानिए बहुत घर परिवार के अंदर शांति होगी, बहुत सारे लोगों की जान बचेगी। ऐसे एक्सपेरिमेंट जो है वो पूरी इंसानियत के लिए, पूरी दुनिया के लिए लैंडमार्क होते हैं, है ना, बहुत बड़ी बात होती है। ठीक है, तो यहाँ पे जितने भी लोग थे ना, उन्होंने जो सही हुए उन्होंने अपने लेटर्स लिखे, डॉक्टर्स यहाँ पे रोने लग गए, उनकी आंखों में आंसू आ गए क्योंकि बहुत बड़ा एक्सपेरिमेंट था। ओके, तो ये सब चीज़ें जो कि इसके अंदर बताई गई है। तो होपफुली आने वाले दिनों के अंदर हमें काफ़ी अच्छी चीज़ों के तौर पे और भी अलग अलग जो कैंसर है ना उनके भी ट्रीटमेंट को लेकर काफ़ी हेल्प है जो कि मिल जाएगी। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं जनसत्ता को लेकर। यहाँ पे ये तो मैंने बता ही दिया ना आपको, तो ये वाली तो बात हो ही चुकी है। ये देखियो, ये आपकी जो ये रेक्टम वाला पार्ट है ना, यहाँ पर जो है वो गांठ बन जाती है इस तरीके से, ये कैंसर जो ट्यूमर है जो कि हो जाता है, उसके बाद में इसका ट्रीटमेंट करना पड़ता है। चलो आगे बात करते हैं पर्यावरण प्रदर्शन के अंदर। अमेरिका के अंदर एक ऑर्गेनाइजेशन है, उसने दुनिया के 180 देशों की सूची जो है वो जारी करी है, जिसमें इसके अंदर हमारी जो रैंक है दोस्तों वो 180 नंबर के ऊपर है। तो Yale Center for Environment Law and Policy और कोलंबिया यूनिवर्सिटी, इन दोनों ने मिलकर Center for International Earth Science Information Network के द्वारा जो है 2022 के अंदर एनवायरमेंट पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक जो है वो जारी किया, जिसमें डेनमार्क तो नंबर वन के ऊपर है और हम लोग लास्ट 180वें नंबर के ऊपर है जो कि बताए गए। सेकंड नंबर पे ब्रिटेन है, थर्ड नंबर के ऊपर फिनलैंड है। ठीक है, ग्रीन हाउस गैसेस का आ, जो प्रोडक्शन था ना वो इन देशों ने दोस्तों कम कर दिया है, इसकी वजह से इनकी रैंकिंग जो है वो काफी बेहतर है। तो सबसे कम अंक जो है वो 18.9 इंडिया के हैं, उसके बाद में म्यांमार, वियतनाम, बांग्लादेश बेटर है और इनफैक्ट पाकिस्तान को भी हमसे ज्यादा नंबर मिले हैं, है ना।
जो कम अंक वाले अधिकतर देश वो हैं जिन्होंने आर्थिक विकास को तो प्राथमिकता दी है और एनवायरनमेंट को जो है वो प्राथमिकता नहीं दी है। ओके, ये देखो, आर्थिक विकास को तो प्राथमिकता दी जो अशांति और अन्य संकटों से जूझ रहे हैं, मतलब, लेकिन जो एयर क्वालिटी है, जो आपकी वाटर क्वालिटी है, आपके सॉइल, बाकी जो पोल्यूशंस है, ग्रीन हाउस गैसेज हैं, ये धीरे धीरे जो है उनके बढ़ते जा रहे हैं। तो ये सब चीजें हैं जो कि इसके अंदर बताई गई है। 40 ऐसे पैरामीटर्स हैं, है ना, जो कि 11 कैटेगरीज में डिवाइड किए जाते हैं, उसके अकॉर्डिंगली जो है रैंकिंग है जो कि दी गई है। चाइना 161 नंबर के ऊपर है, ओके, और चाइना और इंडिया ने तो हालांकि बोला है कि 2050 तक वो ग्रीन हाउस गैसेस के को खत्म मतलब कम कर देंगे, 1990 के लेवल पे ले आएंगे, लेकिन अभी तक के जो हालात जो है वो देखते हुए तो बढ़ ही रहा है, कम नहीं हो रहा है। इसके अलावा अमेरिका 20वें नंबर के ऊपर है, 20वां, और ओवरऑल के अंदर 43 कैटेगरी के ऊपर इसको बताया गया है। चलिए ठीक है, आगे बात करते हैं। हमारे लिए दोस्तों अभी रिसेंटली ये भी बताया गया था कि जो हमारे सेंटर फॉर साइंस और एनवायरनमेंट है ना, तो उन्होंने भी ये बोला था कि जो हमारे रिवर्स है ना उनके अंदर सवियर मेटल पोल्यूशन है जो कि देखने को मिल रहा है। हमारे यहाँ पे 4 में से जो 3 नदियां बह रही है ना, जहाँ पे अभी रिसेंटली टेस्टिंग करी गई, वो बहुत ही अलार्मिंग लेवल के ऊपर है। सोचिए, हमारे जो पुराने लोग थे ना, जो इंडस वैली के लोग थे, जो हमारे एशियन इंडिया के लोग थे, उन्होंने रिवर्स को गंगा माता, माता का दर्जा दिया था। माता का जब दर्जा देते हो या पिता का किसी को भी दर्जा देते हो तो उसका मतलब होता है आपको रिस्पेक्ट करनी होती है और उस चीज़ का ध्यान रखना होता है। हमने क्या किया, हमने कुछ और ही समझ लिया, हमने उसको भगवान मान लिया, हमने पूजा पाठ करना चालू कर दिया, सारी चीज़ें बहाना चालू कर दी, गंदगी करना चालू कर दी। और अब जो है वो हम लोग बोलने में तो क्या गंगा माता बोलते हैं, लेकिन सोचिए हमने डिग्रेड जो है वो कितनी बुरी हालत कर दी है रिवर्स की। तो बहुत ज़्यादा टॉक्सिक लेवल के ऊपर मेटल्स है, लेड, आयरन, निकल, कैडमियम, ये सब है जो कि रिवर्स के अंदर देखने को मिल रहे हैं। हैवी मेटल्स दोस्तों क्या है कि जो भी जिनका एटॉमिक नंबर 20 से ज़्यादा होता है, है ना, जिनकी डेंसिटी 5 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब से ज़्यादा होती है, तो वो सारे के सारे मेटल्स होते हैं। आर्सेनिक है, कैडमियम है, क्रोमियम है, ये आपकी बॉडी के अंदर बहुत नुकसान पहुंचाता है। ये आपको हैवी मेटल आज के टाइम पे रिवर में, सॉइल में, एनवायरनमेंट में देखने को मिलते हैं, क्योंकि एग्रीकल्चर बहुत रैपिडली ग्रो हो रहा है, मेटल इंडस्ट्रीज बढ़ रही है, इम्प्रॉपर वेस्ट मैनेजमेंट है, फर्टिलाइजर, पेस्टिसाइड का ज़्यादा यूज़ करना, इन सब की वजह से हैवी मेटल पोल्यूशन जो है वो बढ़ जाता है। दो कारण होते हैं, एक तो नेचुरल सोर्स होता है और एक एंथ्रोपोजेनिक यानी कि आर्टिफिशियल है जो इंसान के द्वारा किया जाता है। हमारी अर्थ की क्रस्ट के अंदर भी आपको हैवी मेटल्स देखने को मिलते हैं, रॉक्स के अंदर देखने को मिलता है, लेकिन वो रॉक्स के अंदर है, रॉक्स से हम लोग मिनरल बनाते हैं, लेकिन अगर सॉइल में या पानी में या एयर में, तीनों में किसी भी तरीके से जाएगा तो नुकसान तो पहुंचाएगा। ओके, दूसरा होता है आर्टिफिशियल, जो कि हमारी माइनिंग, इंडस्ट्रियल और एग्रीकल्चर ऑपरेशन की वजह से एनवायरनमेंट के अंदर देखने को मिलता है। हमारे यहाँ पे 764 रिवर क्वालिटी मॉनिटरिंग स्टेशन है जो कि 28 राज्यों के अंदर है, जिसमें से 33 तो गंगा के पास है, 10 के अंदर high level heavy metal contamination है जो कि पाया गया है। उससे पहले भी 2018 से 20 में सेंट्रल वाटर जो कमीशन था उसने सेम सैंपल टेस्ट किया था और काफी हैवी मेटल है जो कि बताया था। ओके, तो टोटल दो चीजों से हम लोग देखो मेजर करते हैं किसी भी आ, हमारी जो रिवर है उसकी कैसी हेल्थ है, जिसको अपन लोग बोलते हैं बीओडी। याद है आपको, बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड। आपकी नदी के अंदर क्या होता है कि मान लो ये नदी है, इसने इसके अंदर आपने एक केला का छिलका जो है वो फेंक दिया। अब आपको पता होगा ना कि यहाँ पे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं, ये क्या करते हैं, ऑक्सीजन को काम में लेते हैं और इसको डीकंपोज करेंगे, इस केले के छिलकों को डीकंपोज कर देंगे। यानी कि नदी के अंदर जितना ज्यादा नदी साफ होगी ना, उतना ज्यादा ही कोई भी अगर गंदगी छोटी मोटी आती है तो वो खुद ही उसको डिकम्पोज कर देगी। तो साफ नदी खुद को साफ करती रहती है, समझ गए, क्योंकि उसके पास में ऑक्सीजन होता है, जिसको अपन क्या बोलते हैं, बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड, बीओडी। कितना बीओडी चाहिए आपके किसी भी एक ऑर्गेनिक मैटर को खत्म करने के लिए, वो ज्यादा होगा तो ज्यादा बेटर होगा, समझ रहे हो। तो हमारे यहाँ पे बीओडी जो अगर आप देखोगे, ठीक है, तो यहाँ पे 239, मतलब 239 ज्यादा, बहुत ज्यादा की डिमांड है। ज्यादा की डिमांड क्यों है बीओडी की? क्योंकि नदी के अंदर जो ऑक्सीजन डिमांड, ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट है वो नदी के अंदर कम है, इसलिए उसकी डिमांड बहुत ज्यादा हो गई है बीओडी की। बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड बहुत ज्यादा है। टोटल कॉलीफॉर्म के बारे में बात करोगे, टोटल कॉलीफॉर्म जो है वो 239 और बीओडी जो है वो 88 के ऊपर पहुंच चुका है। तो है ना, इस तरीके से जो है ये चलता है। तो बीओडी जो है वही क्या है कि आपकी हेल्थ को बताता है रिवर की, है ना। जैसे कि अगर आपको मछलियों को जिंदा रहना है तो हमको 5 ग्राम ऑक्सीजन तो मतलब मिनिमम चाहिए चाहिए किसी भी हालत में, 5 के 7 के आसपास होता है उनका, है ना। तो वो नहीं होगा तो वो मरना चालू हो जाएगी। तो ऑक्सीजन जितना होगा रिवर के अंदर उतनी ही साफ होगी वो और उतनी ही ज़्यादा डिकम्पोजिशन करेगी। एक होता है बायो अक्यूमुलेशन, इससे क्या होता है कि सारे के सारे जो पॉल्यूटेंट है वो इकट्ठे हो जाते हैं नदी के अंदर और नुकसान करते हैं। एक होता है बायो मैग्निफिकेशन, इसमें भी कई सारे केमिकल जो है वो इकट्ठे हो जाते हैं और क्या करते हैं, उनका कंसंट्रेशन पानी के अंदर काफ़ी ज़्यादा हो जाता है और पानी को ख़राब करने लगता है। तो ये दो वर्ड भी आपसे पेपर के अंदर पूछते हैं कि इनका मतलब क्या होता है। इसी को दोस्तों सही करने के लिए हमने नमामि गंगे प्रोग्राम लॉन्च किया था। गंगा के ऊपर तो हमने हज़ारों करोड़ बहा दिए, लेकिन गंगा अभी तक साफ नहीं हुई है। ये पता नहीं पैसा कहाँ पे चला गया, <laughs> गॉड नोज। 2014 में इस फ्लैगशिप प्रोजेक्ट को लॉन्च किया गया था, लेकिन बस चल ही रहा है मतलब आज तक। ये सारे के सारे काम करने के लिए बोले थे, लेकिन इसमें तो कुछ खास हुआ नहीं है, ठीक है। उसके बाद में नदियों को साफ करने के लिए अलग से मंत्रालय भी बनाया गया, लेकिन ये मंत्रालय भी मंत्रालय की तरह काम कर रहा है, जो कि जैसे कि बाकी करते हैं। आगे बात करते हैं जो कि अग्निपथ योजना। अग्निपथ योजना कौन सी है? टूर ऑफ ड्यूटी, जिसके अंदर आप क्या कर सकते हो, 3 से 4 साल तक के लिए आर्मी के अंदर जो है वो भर्ती हो सकते हो, ठीक है गाइस। उसके बाद में पचहत्तर परसेंट परसेंट जो जवान होंगे उनको निकाला जाएगा, वो दूसरी जॉब करेंगे और पच्चीस परसेंट को रख लिया जाएगा। ये भी इसके अंदर क्राइटेरिया है। और बोला जा रहा है कि चालीस से पचास हजार युवाओं को जो है वो आर्मी के अंदर भर्ती किया जाएगा। तो ये क्या है, एक तरीके से टेम्परेरी सर्विस है जो कि आप आर्मी को दोगे। तो इसको अग्निपथ योजना बोली गई है। कुछ दिनों के अंदर हो सकता है इसके ऊपर जो है वो अनाउंसमेंट हो जाए। आगे बात करते हैं, अवनी लखेरा ने दोस्तों पैरा विश्व कप में अंदर वर्ल्ड रिकॉर्ड के साथ में एक और गोल्ड मेडल है जो कि जीत लिया। टोक्यो पैरा ओलंपिक चैंपियन भी है। अभी पेरिस के लिए भी जो है इनको एंट्री मिल गई है क्योंकि इन्होंने टूर्नामेंट वर्ल्ड कप का जीत लिया है। ओके, चलिए आगे बात करते हैं रबर इंडस्ट्री को लेकर। देखो रबर इंडस्ट्री बहुत बड़ी इंडस्ट्री है। हमारे यहाँ पे ऑल इंडिया रबर इंडस्ट्री का एक एसोसिएशन है, उसने ये बोला है कि दो billion non tyre rubber sector जो है ना, उनका एम है कि जो नॉन टायर रबर, जो टायर जिससे रबर से बनते हैं ना, उसके अलावा जो दूसरा रबर है उसके एक्सपोर्ट को ये लोग डबल करेंगे 2025 तक। हमारे यहाँ पे अगर ओवरऑल ग्लोबल मार्केट देखें ना रबर का, तो 212 बिलियन डॉलर का है और 2025 तक ये भी ग्रो हो जाएगा। तो हमने कई सारे देशों के साथ में फ्री ट्रेड एग्रीमेंट करे हैं, एमएसएमई को इन्वॉल्व किया है ताकि रबर के एक्सपोर्ट को हम लोग बढ़ा सकें। ओके, और रबर के अंदर हम लोग दुनिया के थर्ड तो सबसे ज्यादा कंज्यूमर है और थर्ड सबसे ज्यादा प्रोड्यूसर भी है। तो अगर आप देखोगे तो धीरे धीरे जो है ना रबर मार्केट जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ता जा रहा है पूरी दुनिया के अंदर। ओके, ये देखिए एशिया के अंदर जो है रबर का प्रोडक्शन सबसे ज्यादा होता है, उसके बाद में अफ्रीका, उसके बाद में अमेरिका। तो वर्ल्ड के सबसे ज्यादा जो कंट्री रबर का प्रोडक्शन करते हैं वो आप देख सकते हो, थाईलैंड है, इंडोनेशिया, वियतनाम, इंडिया, ये सारे कंट्रीज रबर का प्रोडक्शन काफी करते हैं। पॉलीमर होता है आइसोप्रीन का, एक ऑर्गेनिक कंपाउंड का, सॉलिड इलास्टिक सॉलिड होता है रबर, है ना, जो भी ट्रॉपिकल ट्रीज होते हैं हैविस, हैविया, उनमें से निकलता है। इनकी नियर बाय बत्तीस साल के आसपास के लाइफ स्पैन होता है। रबर ट्री का जो इकोनॉमिक लाइफ है ना वो बत्तीस साल के आसपास होता है, उसके अंदर आपको जो है वो रबर देना चालू करता है। नेचुरल रबर जो है वो कई सारे सोर्सेज से मिलता है, जिसके अंदर एक पैरा रबर ट्री भी होता है जिसको अपने ना हैविया नाम दिया है, है ना, ठीक है, ये भी ध्यान रखिए। एक कॉन्गो रिवर भी होता है, कॉन्गो रबर भी होता है, ये भी बहुत फेमस रबर है, ठीक है। चलिए कल्टीवेशन की बात करें तो आपको अलूवियल सॉइल चाहिए होती है सेडिमेंट्री टाइप के अंदर, टेम्परेचर 20 से 34 डिग्री के आसपास, और कम से कम 100 दिन तो आपको बारिश है जो कि चाहिए होती है अगर आपको रबर का प्रोडक्शन करना है तो। हम लोग दुनिया में थर्ड नहीं है, फोर्थ लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है और फोर्थ लार्जेस्ट कंज्यूमर भी है, है ना, ध्यान रखिएगा। राज्यों के हिसाब से बात करें तो आप देख सकते हो हमारे देश में केरला जो है वो लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है नेचुरल रबर का, और उसके बाद तमिलनाडु, उसके बाद में कर्नाटका। तो धीरे धीरे जो हम लोग रबर के कल्टीवेशन को कमर्शियली हमने बहुत पहले, आज से सौ साल पहले ही हमने इसको कमर्शियल कर दिया था, हमने इसको बेचना चालू किया था। इसके अलावा बात करते हैं एक्स खान क्वेस्ट 2022। ये दोस्तों एक मिलिट्री एक्सरसाइज है जिसके अंदर कई सारे 16 देश पार्टिसिपेट कर रहे हैं और ये कहाँ पे हो रही है? मंगोलिया के अंदर हो रही है। ये एक पीस कीपिंग फोर्सेस का एक्सरसाइज है। ओके, तो इंडियन आर्मी के तरफ से कौन जा रहा है? लद्दाख स्क्वाड से, जो कि रिप्रेजेंट करने जा रहे हैं। इससे पहले इंडिया और मंगोलिया के बीच में नोमैडिक एलिफेंट नाम की भी एक एक्सरसाइज है जो कि कंडक्ट करवाई जाती है। ये मंगोलिया है दोस्तों। और ये देखिए यूएन के जो पीस कीपिंग मिशन है ना, उसी के तहत दोस्तों ये एक और पीस कीपिंग ऑपरेशन है जो कि खान क्वेस्ट के तहत मंगोलिया में किया जाता है। ठीक है, चलिए मंगोलिया की बात करें तो बहुत ही कम हम पढ़ पाते हैं क्योंकि बहुत ही आइसोलेटेड कंट्री है। उलन बटार दोस्तों उसकी कैपिटल है और बहुत बड़ा देश है वैसे तो। खैर आप देख सकते हो 51% लोग बुद्धिस्ट है, 40% लोग यहाँ पे कोई रिलीजन को मानते ही नहीं है, तो 90% तो एकदम ही सॉर्टेड आउट लोग हैं। ओके, कोई मतलब बहुत ही वो है डेवलपिंग लेवल के ऊपर ही है, बहुत ज़्यादा एरिया खाली पड़ा है, डेजर्ट का बहुत ज़्यादा एरिया है यहाँ पे, है ना। और प्राइम मिनिस्टर यहाँ पे ओयून करके है। और मंगोल एम्पायर यहीं पे हुआ करता था, आपको मालूम है। क्विंग डायनेस्टी से इनको 1911 के अंदर चाइनीज डायनेस्टी थी, उससे इनको इंडिपेंडेंस मिली और उसके बाद में इन्होंने मंगोलियन पीपल रिपब्लिक है जो कि 1924 में बनाया। पॉपुलेशन देखोगे तो मात्र 33 लाख की पॉपुलेशन है। एरिया अच्छा खासा है, दुनिया में अट्ठारहवें नंबर पर है एरिया के अंदर तो, लेकिन पॉपुलेशन मात्र 33 लाख की है। पॉपुलेशन में ये लोग एक सौ चौंतीसवें नंबर के ऊपर है। पर कैपिटा इनकम जो है वो हमारे से थोड़ी ज़्यादा है, थोड़ी क्या ऑलमोस्ट डबल ही है, चार हज़ार डॉलर पर पर्सन पर ईयर है। एस डी I के अंदर आई है, टॉगरोक करके है जो कि इसकी करेंसी है। हमारा एक रुपया इनके चालीस टॉगरोक के बराबर है जो कि चलता है। ठीक है, आगे बात करते हैं संत कबीरदास को लेकर दोस्तों, बहुत ही अमेजिंग पर्सन। तो अभी रिसेंटली रामनाथ कोविंद जी ने क्या किया है, Sant Kabir academy and research centre है जो कि उत्तर प्रदेश के जगह मगर वहां पर इसको लॉन्च किया है। तो संत कबीरदास जी दोस्तों बहुत ही फेमस सेंट थे, पोएट थे, सोशल रिफॉर्मर थे, पंद्रहवीं सेंचुरी में रहा करते थे। भक्ति मूवमेंट के दोस्तों प्रोपोनेंट थे और इन्होंने सभी संप्रदाय, सभी रिलीजन को एक जो है आ, मतलब इक्वलिटी को लेकर जो है डिस्क्रिमिनेशन खत्म करने को लेकर काम किया था, है ना। एक बार ऐसा भी हुआ था कि मीराबाई और कबीरदास जो है उन दोनों ने भी साथ में मिलकर म्यूजिक जो है वो ड्यूट किया था। गुजरात के अंदर एक बार उनकी मुलाकात हुई थी, दोनों ही म्यूजिक के अंदर, पोइट्स के अंदर बहुत फेमस है। हमारे इंडिया में तो क्या रिकग्नाइज नहीं करते, लेकिन आपको पता नहीं होगा मीराबाई ने पाँच हज़ार से भी ज़्यादा गाने, पोएम्स है जो कि लिखी है। कबीरदास ने भी, कबीरदास जी ने भी हज़ारों लिखी है। तो इनके जो लिखे हुए जो चीज़ें हैं ना वो हमारे यहाँ पे कम काम आती है और बाहर के यूरोपियन कंट्रीज और वेस्टर्न कंट्रीज में ज़्यादा काम में ली जाती है। उन लोगों ने तो उसको लेकर म्यूजिक प्रोड्यूस कर दिया, मतलब समझ रहे हो, स्पिरिचुअल म्यूजिक और बाकी सब चीज़ें हैं ना वो सब प्रोड्यूस करना चालू कर दिया, जो कि बहुत चलता है वहाँ पे। हमारे यहाँ पे हमने वक्त के साथ में जो है इनके आर्टिकल्स और बाकी सब चीज़ों को खो दिया, हमने प्रमोट ही नहीं किया, जबकि हमें बहुत कुछ चीज़ें सीखने को मिल सकती है इनकी किताबों से, इनके आर्टिकल से, इनकी चीज़ों से। तो कबीर पंथ जो है एक Community बनी जो कि आ, सभी संप्रदाय रिलीजन को बराबर ही से देखती है, है ना, वो इन्हीं के द्वारा स्टार्ट करी गई और कबीर पंथी से जिनको कहा जाता है। चलिए ठीक है, एक निर्गुण ट्रेडिशन जो है, देखो क्या होता है भक्ति मूवमेंट में दो तरीके के ट्रेडिशन थे, निर्गुण और सगुण। निर्गुण में क्या था कि जो फॉर्मलेस, जिसमें भगवान की कोई इमेज नहीं है, है ना, जिसमें सिर्फ दिल से माना जाता है, दोनों के बीच में कनेक्शन स्टैब्लिश किए जाते हैं कि भाई हाँ फॉर्मलेस है ना, और बस एक यूनिवर्सल पावर मानी जाती है भगवान को, फॉर्मलेस बीइंग, वो क्या है, निर्गुण है, जिसके अंदर आपके आ, है ना, गुरु गोविंद जी, आ, क्या बोलते हैं, गुरु नानक जी थे, कबीरदास जी, इन सब ने जो है इसको फॉलो किया। उसी प्रकार से आ, जो सगुण थे उन्होंने क्या किया था, वो इमेज के ऊपर भक्ति किया करते थे, जैसे कि मीराबाई, उनको कनेक्ट करने के लिए कोई इमेज चाहिए थी, है ना, जैसे कि अभी मेरे को बोलने के लिए साउंड के लिए आपको क्या चाहिए, एयर चाहिए, ऐसे उनको कनेक्शन के लिए एक इमेज चाहिए थी, तो उसको वो दूसरा भक्ति मूवमेंट का तरीका था। ठीक है गाइस, यहाँ पे आप देख सकते हो काफ़ी लोगों ने जो है इस मूवमेंट को लिटरेचर वर्क है जो कि इसके ऊपर काफ़ी काम किया। गुरु ग्रंथ साहिब जो है सिखिज्म की शुरुआत हुई, उसके अंदर भी कबीरदास जी के दोहे के बारे में काफ़ी चीज़ें लिखी हुई है, है ना। अर्जन देव जी थे ना जो पांचवें सिख गुरु थे, वो बहुत ही इंप्रेस थे, तो उन्होंने काफ़ी काम है जो कि इसके ऊपर किया था। ठीक है, तो कबीरदास जी ने जो है वो कास्ट सिस्टम के खिलाफ रिवोल्ट है जो कि किया था। ओके, और आज आ, मैं जिन लोगों को मैं जानता हूँ जो कबीर जिनका नाम है वो भी बिल्कुल वैसे ही है, एकदम कबीरदास जैसे ही है। मेरा एक फ्रेंड है कबीर, बहुत अच्छा, तो वो भी बिल्कुल कबीरदास जैसा ही है, उसको कोई मतलब नहीं है कोई रिलीजन किसी चीज़ से, है ना, बिल्कुल एकदम नीट एंड क्लीन, एकदम बिल्कुल क्लिस्टर क्लियर लाइफ है, म्यूजिक म्यूजिशियन है, राइटर है, है ना, तो बॉम्बे में लिखता है, तो काफ़ी सही है, मतलब बिल्कुल मुझे याद दिलाता है कबीर नाम से, बोलता है ना आपका जो नाम होता है आपका कैरेक्टर भी वैसा बनता है, आप अपने नाम के कैरेक्टर के हिसाब से बिल्ड होते हो ओवर द टाइम. ओके, तो ये चीज़ भी बहुत अच्छी बात है। इसके अलावा राजस्थान के जो सीएम है उन्होंने इंट्रोड्यूस किया राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड, कहाँ पर, ठीक है, राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड है जो कि अनाउंस करें, और ये जो अनाउंसमेंट हुआ है ना, ये कहाँ पे हुआ है, राजस्थान के अंदर। आपको मालूम है राजीव गांधी जी के नाम पे जो है ना वो क्या हो गया था कि बैन कर दिया गया था, एक अवार्ड जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट ने मना कर दिया, खेल रत्न था तो उनको ध्यानचंद की जी के नाम पे रखा गया था, तो दो अवार्ड ध्यानचंद जी के नाम पे हो गए थे। तो अभी क्या हो गया था उसके बाद में, तो राजस्थान गवर्नमेंट जो कि यहाँ पे कांग्रेस गवर्नमेंट है, तो उन्होंने प्रमोट करने के लिए क्या कर दिया, राजीव गांधी जी के नाम पर इसको स्टार्ट कर दिया। इसके अलावा अल्बेनिया के इलेक्टेड जनरल मेजर बजराम जो है वो नए प्रेसिडेंट है जो कि बने हैं। इसके अलावा टीसीएस ने दोस्तों टेंथ प्लेस है जो कि ग्लोबल बीपीएम के अंदर 2021 के अंदर होल्ड करी है। ठीक है, इस तो ये सारी चीजें हो गई। वोकैबुलरीज में मालापर्ट का मतलब है चीकी, ओके, और what about Kabir Singh? <laughs> Kabir Singh का पूरा अलग है, कबीर सिंह कबीर सिंह का जो कैरेक्टर है वो पूरा अलग है, वो तो कॉपी है ना, साउथ इंडिया की मूवी ऑलरेडी थी उसके ऊपर। बफरिंग नहीं हो रहा है यार, मेरे तो बिल्कुल ठीक चल रहा है।
ठीक है, तो <laughs> कबीर सिंह की स्टोरी अलग है, वो साउथ इंडियन कॉपी है, बॉलीवुड मसाला मूवी है, तो वहाँ पे कबीर से रिलेट मत करो। कहाँ कबीर, कहाँ कबीर सिंह यार, <laughs> कैसे कर रहे हो। मालापर्ट का मतलब होता है जो बहुत ही प्रूडेंट, जो बहुत ही चीकी होता है, है ना, जो बहुत ही रूडली किसी को कुछ भी बोल देता है। कई लोग होते हैं ना बहुत ही ब्रेजल ब्लेटेंटली बोल देते हैं कुछ भी मुंह पे, तो उसको हम लोग मालापर्ट कहते हैं, है ना। यूलोजाइज का मतलब करना, तारीफ करना किसी का, ओके। स्पर्न का मतलब है रिजेक्ट करना। उसके अलावा ग्लीन का मतलब है गैदर करना, कलेक्ट करना, और स्टार्च का मतलब होता है किसी चीज को छुपा देना, ठीक है। इसके अलावा फन फैक्ट के बारे में बात करें तो हम लोग हमारे एसेंटर्स के बारे में बात करें, कभी आपने सोचा ऐसा कि रेगिस्तान के अंदर भी कोई आइस को जो है ना वो कलेक्ट कर सकता है? तो रेगिस्तान के अंदर आइस कलेक्ट करने का दोस्तों जो तरीका है ना वो बहुत पहले जो है वो इन्वेंट हो चुका है। मतलब डेजर्ट के अंदर आइस, पर्शियन इंजीनियर जो थे आज से ढाई हजार साल पहले उन्होंने क्या किया था कि इस तरीके से डेजर्ट के अंदर टॉम बनाकर अंदर की तरफ आइस को जो है वो लोग बनाया करते थे, आइस को प्रोटेक्ट किया करते थे। तो ये भी बहुत ही अमेजिंग तरीका है जो कि उस ज़माने में लोग किया करते थे, ठीक है गाइस। इसके अलावा अगर आपको अनअकैडमी पे किसी भी एग्जाम की तैयारी करनी है, ऐप डाउनलोड करो, मोबाइल नंबर डालो, यहाँ पे गोल सेलेक्ट करो, उसके बाद में प्लस पे जाइए, गेट Subscription पे बारह या चौबीस मंथ पे, और आपको यहाँ पे बी एच यू टेन है जो कि आपको लगाना है, ठीक है। चलिए, और smile for all society dot O R G की वेबसाइट पे जाके आप एक हैप्पीनेस Subscription पे जाइए और बी एच यू टेन आप लगा सकते हैं उसके अंदर तो, और इसके अंदर लगाने की ज़रूरत नहीं है, <laughs> ठीक है। गल्फ काउंसिल कॉर्पोरेशन का कौन सा कंट्री मेंबर नहीं है ये आपको बताना है। इसके अलावा आपको एफ डबल एस आई को लेकर बताना है कौन सा दो स्टेटमेंट में से एक स्टेटमेंट है जो कि सही है, एक ही है, चलो ये भी बता दिया मैंने आपको, अब पढ़ के बता देना कौन सा वाला सही है। नेक्स्ट है, ठीक है, ये तो हो चुका है, और आपको मैच करना है कि कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे किससे बिल्कुल सही है, ठीक है। तो ये था आज का आपका इंपॉर्टेंट सेशन। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। आज के लिए इतना ही। Thank you everyone, good bye and have a nice day.